सब लोग पूरा देश हद प्रभ है दुखी है आज तक पीडित है मडीपूर के अंदर एक कारगील योद्धा की पत्नी को निवर्स्त करके घुमाया गया सैक्रों महिलाओं के साथ दरंदिगी हुई भारत के प्रदानमंत्री खामोस रहते हैं हजारों महिलाओं के साथ प्रज्वल रवन्ना ने बलाकार किया दरंदिगी की मा की उमर की महिलाओं के साथ पधान मंत्री कहते हैं ये भारत को मजबूती देगा इसी को वोल्ट देना ये भारत का वविश्व एफेट जनर वनना उसको भगा दिया जाता है बीजेपी के द्वारा पहलवान बेटियां जब जंतर मंतर पे लड़ रही थी न्याय मांगने के लिए तो यही स्वाती मालीवाज जो महिला आयोग की अध्याश थी रात में उनके समर्थन में गई थी पुलिस के लोगों ने घसीट के मारा था हमने देखा यहीं उत्तर प्ड़ीश के अंदर कुल दीप सेंगर के मामले में हाथ रस के मामले में देश के प्रधान मंतरी खावोस रहते हैं एक शब्द नहीं बोलते हैं आम आद्मी पार्टी हमारा परिवार है पार्टी ने अपना रुक साफ कर दिया है और मैं चाहता ह वो जितने भी से मैंने आपके सामने रखे हैं देश के प्रधानमंत्री और भारती जन्ता पार्टी को जवाब देना चाहिए सब लोग पूरा देश हद प्रभ है दुखी है आज तक पीडित है मणिपूर के अंदर एक कारगील योधा की पत्नी को निवर्स्त करके घुमाया गया सैक्रों महिलाओं के साथ दरिंदगी हुई भारत के प्रधानमंत्री खामोस रहते हैं हजारों महिलाओं के साथ प्रध्जल रवन्गा ने बलाकार किया दरिंदगी की मा की उमर की महिलाओं के साथ प्रधानमंत्री कहते हैं ये भारत को मजबूती देगा इसी को वोल्ट देना ये भारत का वविस्व है पेचलर वन्ला उसको भगा दिया जाता है बीजेपी के द्वारा पहलवान बेटियां जब जंतर मंतर पे लड़ रही थी नयाय मामने के लिए तो यही स्वाती मालीवाज जो महिला आयोग की अध्याश थी रात में उनके समर्थन में गई थी पुलिस के लोगों ने घसीट के मारा था हमने देखा यहीं उत्तर देश के अंदर कुलदीप सेंगर के मामले में हाथ रस के मामले में देश के प्रदान में तरी खामोस रहते हैं एक शब्द नहीं बोलते हैं आम आदमी पार्टी हमारा परिवार है पार्टी ने अपना रुक साफ कर दिया है और मैं चाहता हूँ जितने विसे मैंने आपके सामने रखे हैं देश के प्रधानमंत्री और भारती जंता पार्टी को जवाब देना चाहिए